हेलो फिर्ट्स वेलकम बेक टो मैं चैनल आपने सब के साथ दिवाली श्पेशल मूंग दाल हल्वे की रेस्पी शेयर करने वाली हूँ तो बहुत कम इंग्रिडेंट मैंने इसे बनाया है तो चले इसी रेस्पी को फटाबर्ट से नोट कर लेते हैं तो सरसे पहले मैंने आप भीगो के रखी हुई थी उसे मैं ग्राइंड कर लूँगी तो थोड़ा सा पादी भी मैंने इसमें एट कर दिया है तो कुछ इस कंसिस्टेंसे मैंने अपनी दाल को ग्राइंड किया हुए तो यह आप देख सकते हैं तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं तो यह अप मै मैं इसमें दाल डाल दे रही हुँ जो कि मैंने ग्राइंड करके रखी हुई थी तो बस दाल डाल कर आपको अच्छे चलाना है ना आप गैस की फ्लेम को मीडियम रखेगा नहीं तो मारा हलवा जल जाएगा तो यह देख लीजिए अभी इसका टेक्ट्टर काफी तेक हैं यह नीचे काफी लग रहा था तो इसलों आप से बराबर चलाते रहें क्योंकि आप थोड़ा सा भी से छोड़ देंगे तो यह जल जाएगा और वह बंड इसमें आने लगेगी जो कि हमें नहीं चाहिए तो यह देखी हल्वा देदरे से बुनना शुरू हो गया है तो आप अब इसमें डाल दे रही हूं कि दो जो कि मैंने क्रॉष करके इसमें डाल दी है और वह रही है जो तक करम्बली टक्षर में आ जाए तो मैं आपको दिखा रहे हैं कि अभी इसका त्रों सा स्टिक्ई है तो आप इस तरीके से आप पुरी आप कढ़ाई में स्प्रट कर कि ताकि इसमें कोई भी गाटे न रहे जाए तो इस तरीके से आप भूनते रहें तो यह देखिए बिल्कुल क्रम्बली टेक्शर में आ चुका है लेकिन अभी पुए तरीके से रेडी नहीं है अभी आपको इसे और भूनना है तो इसे थोड़ा सा और 10-15 मिट आप इसे अच् अभी भी आपको हल्वे को और भूनना है क्योंकि इसमें हल्वा अच्छा बनेगा डिपेंड करता है कि अपने हल्वे को कितने तरीके से बुना हुआ है तो यह अब मैं इसमें शुगर एट कर रही हूं तो शुगर थोड़ा सा पना पानी रिलीस करेगी तो आपको पानी क पूरा सुखाना है तो पानी को थोड़ा सा सुखा लेते हैं तो थोड़ा सा मैं आपको जी जूम आउट करके दिखाऊंगी कैसा मैंने शुगर डाला हुए है तो अभी क्रिस्ट्रलाइज ही है तो थोड़ा सा इसे में भून के थोड़ा से शुगर को मैं इसमें कर लेती ह तो कुछ किसे मेडियम फ्लिम पर भून रही हूं तो मैं आपको दिखा रही हूं तो यह देखिए हमारे शोगर अच्छे से के ड़ंल आप अश्देन करेंस को चुक़िए हैं तो कि अच्छे बून गया है तो इसका मतलब इस अनुन गया है और कि अधि और भी स्टिकी नहीं कोई भी डाय फूट्स ले सकते हैं उसे अगर आप फ्राइब करके डालते हैं तो और भी अच्छा होगा अधर्वाइस आप एसे उपा से डाल सकते हैं कोई टेंशन नहीं है एंड बस आप इसमें मावा डाल दीजिए तो मैंने इसे मावा एड कर दिया है तो मावा डाल के मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगे और मावा भी थोड़ा सा कैरेमलाइज होगा तो आप इसे टेंशन दले आप थोड़ा सा इसे भूने तो यह अच्छे से हल्वा की अजाएगा तो यह देखिए बिलकुल हमारा हल हल्वा बन के रेडी हो गया है 2-5 मिनट मैं इसे और भुनओंगे अग्दम इसलो फ्लेम पर तो चलिए देखाती है आपको अपना हल्वा टिये देखिए मेरा बन के रेडी होगए मैं इससे आपको प्लेट करके दिखाऊंगी तो यह लिजए बन के तैयार है मिल्भा आप कोई रस्पी कैसे लागी कॉमन बॉक्स को जोरू बताएगा वीडियो को लाइक करेगा फ्रेंड्स और फैमली में शेयर करेगा एंड सब्सक्राइब करेगा थैंक यू